आफ्टरनून एवरीवन। तो आज हम एक छोटा सा टॉपिक कवर करेंगे, that is what is biofuels. Biofuels क्या होते हैं। आज के टाइम पे biofuels का जो इंपॉर्टेंस है काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। पहले हम जान लेते हैं बेसिक सी डेफिनेशन biofuels के बारे में। देखिए, biofuels कुछ नहीं होते हैं, बेसिकली जो हमारे पास लिविंग मटेरियल्स होते हैं उनसे जो हम एनर्जी निकाल लेते हैं उसे हम biofuels कह देते हैं। जैसे कि एनिमल डंग जो होता है उससे हम एनर्जी निकाल लेते हैं, तो वो भी एक बायोफ्यूल है। अब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं, जैसे जैसे लेक्चर में आगे जाएंगे आपको क्लैरिटी आती जाएगी। Biofuels are a class of renewable energy derived from living materials. Definition में लिखा गया है कि लिविंग मटेरियल से जो रिन्यूएबल एनर्जी निकाली जाती है उसे हम biofuels कहते हैं। अब हम बात करते हैं कि मोस्ट कॉमन biofuels कौन से हैं जो हमें दिखाई देते हैं। The most common biofuels are corn ethanol, biodiesel and biogas from organic bioproducts. Organic bioproducts जैसे कि आपका एनिमल डंग हो गया, वुड हो गया, ये सारे ऑर्गेनिक बायोप्रोडक्ट्स हैं। अब हम आगे जाते हैं और ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। Crops used to make biofuels, ऐसी क्रॉप्स जिनसे हम biofuels निकालते हैं, generally either high in sugar such as sugar cane जो गन्ना होता है, शुगर बीट जो चुकंदर होता है उससे हम एनर्जी निकालते हैं, बायोफ्यूल निकालते हैं। Starch such as maize, tapioca, oils such as soybean, rapeseed, coconut, sunflower, इन सभी से हम biofuels निकालते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नेचुरल biofuels की, तो वो हो गया फायरवुड, जिससे हम डायरेक्टली बायोफ्यूल निकाल लेते हैं। प्लांट्स हो गए, फॉरेस्ट हो गए, एनिमल वेस्ट हो गया, क्रॉप रेजिड्यू हो गए, इन सबको हम नेचुरल biofuels कहते हैं। उसके बाद हमारे पास आते हैं सेकेंडरी biofuels. सेकेंडरी biofuels में भी तीन तरह की टाइप्स होती हैं, first generation biofuels, second generation biofuels and third generation biofuels. ये चीज़ थोड़ा आप ध्यान में रखना क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, अगर आप एग्जाम वगैरह देते हैं एमसीक्यू क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि फर्स्ट जनरेशन biofuels कौन से हैं, सेकंड जनरेशन biofuels कौन से हैं, थर्ड जनरेशन biofuels कौन से हैं। हमें इतना तो पता होता है कि biofuels क्या है, biofuels कहाँ कहाँ से हमें एनर्जी मिलती है, बट जब बात आती है फर्स्ट जनरेशन की, सेकंड जनरेशन की, थर्ड जनरेशन की, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं और हम क्वेश्चन अपना गलत कर देते हैं। क्योंकि मैंने भी अपने एग्जाम में एक क्वेश्चन गलत किया था जो biofuels पे आया था और उसमें डायरेक्टली पूछा गया था फर्स्ट जनरेशन biofuels में कौन-कौन से आते हैं। ठीक है, तो पहले हम बात करते हैं फर्स्ट जनरेशन biofuels के बारे में। First generation biofuels are made from sugar, starch, vegetable oil और animal fats using conventional technology. याद रखिएगा, second generation biofuels are produced from non food crops, that is more important. जो नॉन फूड क्रॉप से हमें बायोफ्यूल मिलता है उसे हम सेकंड जनरेशन biofuels कह देते हैं, such as a cellulosic biofuels, waste biomass, stalks of wheat. अब जैसे जो वीट होते हैं उसके जो स्टॉक्स होते हैं जिनको हम ठुंडल भी कहते हैं हिंदी में, तो उससे जो एनर्जी मिलती है उसे हम बायोफ्यूल कह देते हैं। कॉर्न एंड वुड। उसके बाद हम बात करते हैं third generation biofuels. Third generation biofuels जो हम निकालते हैं वो निकालते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स लाइक एल्गी। तो यहाँ से जो एनर्जी हमें मिलती है, जो बायोफ्यूल मिलता है, उसे हम थर्ड जनरेशन बायोफ्यूल कह देते हैं।
अब हम बात करते हैं कि इंडिया क्या कर रहा है biofuels को प्रमोट करने के लिए। आपको पता है कि biofuels का हम एडिशन करते हैं पेट्रोल में, डीजल में, तो biofuels का जो इम्पोर्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है, क्योंकि biofuels से हम रिप्लेस भी कर सकते हैं दूसरी जो फॉसिल फ्यूल्स की जो एनर्जी होती है, फ्यूल्स होते हैं, उनको रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसलिए भारत इसके लिए ज़्यादा अच्छे से काम कर रहा है। हमारी पॉलिसी भी है biofuels के ऊपर, नेशनल पॉलिसी ऑन biofuels 2018। उसके बाद गोबर है, galvanising organic bio agro resources Dhan scheme. इसमें जो एनिमल वेस्ट होता है, एनिमल डंग होता है, उसको मैनेज किया जाता है और उससे biofuels निकाले जाते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है रीपर्पस यूज्ड कुकिंग ऑयल। इसमें क्या होता है कि कुकिंग ऑयल का हम इस्तेमाल करते हैं, हम सभी अपने घरों में कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। वो ऑयल वेस्ट ना हो, उसी ऑयल को, उसी ऑयल को फिर से यानी कि बायोडीजल में लाया जाए, यानी कि उसका फिर से इस्तेमाल किया जाए। इस तरह का कुछ ये स्कीम है रीपर्पस यूज्ड कुकिंग ऑयल। तो आज हमने biofuels के बारे में बेसिक सी जानकारी ली, इतना ही इंपॉर्टेंट है, इससे ज़्यादा हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.